Hello Friends, तो इस बीडियो में हम बात करेंगे structure of insect antenna तो यह insect के जो antenna होते हैं उसके बार में हम बात करेंगे इस बीडियो में अगर आपको वीडियो चेले के वीडियो को लाइक कर दें चैनल पर नए हैं तो अभी subscribe कर लें ऐसी information के लिए तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, तो यहां पर हमारे पास आता है Antenae function almostly exclusive in sensory perception Some of the information that can be detected by insect Antenae include motion and orientation, order, sound, humidity and a variety of chemical cues Antenae vary greatly among insect but all flow, follow a basic plan Segment 1 and 2, our term does escape and pedicle respectively The remaining antennae, antennae segment, flagellum are jointly called the flagellum तो जो insect के antennae होते हैं, उसका main काम होता है, sense करना यानि कि आसपास की जो चीज़े होती है, उसको insect के antennae है, वो sense करते हैं तो यह कुछ जो main जो काम होते हैं, insect के antennae के वो होते है, जो order होती है, खुश्पू होती है उसे पता करना, और यह sound होती है, यानि कि आवाज का पता करना, humidity यानि कि इंसान की मुझूदकी का पता करना, और यह कुछ chemical होते हैं, उसके बारे में पता करना, जो insect के antennae का काम होता है, तो जो फॉस्ट जो पार्ट होता है इंसेक्ट के antennae का, उसे escape कहते हैं, और जो बाकी हिसा होता है, बचा इंसेक्ट के antennae का उसे flogulum कहते हैं, तो यह insect के antennae का diagram है, आप इसे देख सकते हैं, और no down कर सकते हैं, तो यह था कुछ information, इंसेक्ट के antennae के बारे में, तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो बड और आप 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 आ